टेप काइंट के आरोपी आज कोट में पेश होंगे मंतुराम पवार, डॉक्टर पुनित गुपता, अजी जोगी और अमिद जोगी को यहाँ पर पेश होना है आपको बदादे वोईस सेंपल के लिए कोट पेश हो सकते हैं आदेश 16 सितंबर को डायरी पेश ना होने से नहीं हो सकी पिसनवाई, एक दिन बढ़ा कर 17 सितंबर को समय पिसनवाई आपको बतादे शक्की बड़ी शबर, अंतागर टेप काइंट मामले में आरोपी आज कोट पेश होंगे मन्तुराम पुरिगता, अजीद जोगी और अमिर जोगी को कोट में पेश होने की बात पेश नहीं गई गई है, वोई सेंपल के लिए कोट पेश सकता है, आदेश और साथ में 16 सितंबर को होना गा लेकिन बढ़ा कर 17 सितंबर कर दिया गया है और हमारा दराइपूर से सुरा समध आता सत्या राश्पूर सी ते जुड़ सके लाइव, उससे बाचित करते हैं, सत्या जिस तरह हम देखे हैं, अम्तार को टेप कारण मामले को लेकर तमाम तरह की चीज़ों सामने आ रही है, और अब, यानि कि 16 तारिक की गई थी, 17 तार क्या कुछ इसके बारे में अपडेट आपके पास। जब मंतूराम पवार ने 164 के तहट अपना बयान दर्ज कराया और कई बड़े खुलासे की हैं, इस मामले पे 7,7 करोड के डील का बास सामने आई, राजयस मुरस से लेकर पूरवशीयम रमंग सींग, भूद पूरवशीयम अजीद जोगी और अमीद जोगी और कुनित बुलाया है, आपको बता दें कि ये 16 तारीक को भी इनको बुलाया गया था, लेकिं कोर्ट में डाइरी पेस नहीं होने कारण इनका वाई सेंपल नहीं हो पाया था, और कोर्ट ने डेट बढ़ाकर आज 17 तारीक का डेट दिया है जी, क्या लगता है जिस तरह हम इस केस की बात करें तो किमाम तरह के जटके लगें इन सारे नेताओं को और यलिए आज की बात की जाए, तो आज सभी लोगों को कोर्ट में पेश होने की बात की गई है, तो क्या लगता है जिस तरह कोर्ट में पेश होने की चर्चा आतर च इससे सच की पता चलेगा वहीं उन्हें कहा कि जो पुर्वर सीएम रमन सिंग है जो डॉक्टर पुनीद गुपता को कोट की भेजना चाहिए उनको वाइस सेंपल देना चाहिए इससे सच्चाई का पता चल पाएगा तो ये एक तरह से पूरा बयान वाजीब हो रहा है इस मा परन उनका वाइस सेंपल ले सकें तो वहाँ पे जाते थे साइटी कह रहा है वहाँ पे जम की राजनीती होती थी नारे बाजे करते थे और वापस आ जाते थे तो इस तरह आप कोट के सामने आज पेस होंगे और कोट में आदेश हो सकता है कि इंका वाइस सेंपल लिया जा है चलिए बात करते बापा